और जो बाइट बना रहे हैं, पवन बहुत तगड़ी बाइट बना रहे हैं और बहुत तगड़ी बाइट उठा भी रहे हैं। तो देखना है कि राजू क्या कमाल करते हैं, क्या पवन के इस बाइट का जवाब अच्छी तरह से दे पाते हैं या नहीं। AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, सामने प्लेट में kadhi chawal लगा हुआ है, मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है kadhi chawal खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, आइए पवन इलाहाबादी जी से मिलकर बात करते हैं।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर कढ़ी पकौड़े के साथ में लगा हुआ राइस। तो आज हमारा kadhi pakora rice eating challenge है और इस चैलेंज में हमारे साथ बैठ चुके हैं राजू जी। तो देखते हैं दोनों चैलेंजरों में फर्स्ट कौन आता है, कौन एक हजार रुपए इनाम की राशि लेकर के जाता है, कौन सिर्फ kadhi chawal का आनंद लेकर के जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में दो महा चैलेंजर बैठे हुए हैं। तो देखना है कि सबसे पहले इस थाली को खाली करके एक हजार रुपए का नगद पुरस्कार कौन लेकर जाते हैं। तो देर न करते हुए टाइमर को चालू कर दिया जाए। और यहाँ पर टाइमर चालू हो चुका है। टाइमर चालू होने के पूरी तरह से तैयार हो चुका है और अभी जो चालू नहीं हो पा रहा है, काउंटिंग नहीं कर पा रहा है, गुस्सा गया है।
चलो चालू नहीं किया।
अब यहाँ पर सायरन दे दिया है, चालू हो चुका है। तो दोनों लोग पूरी तरह से चालू हो चुके हैं इस चैलेंज में भी। बहुत गजब। और जो बाइट बना रहे हैं पवन, बहुत तगड़ी बाइट बना रहे हैं और बहुत तगड़ी बाइट उठा भी रहे हैं। तो देखना है कि राजू क्या कमाल करते हैं, क्या पवन के इस बाइट का जवाब अच्छी तरह से दे पाते हैं या नहीं।
और राजू जी क्या करते हैं आज, बिल्कुल पावर में है।
हाँ, राजू जी इस समय पूरी तरह से पावर में है। तो देखना है कि इस पावर का फायदा उठाते हैं या पवन ही इस पावर का फायदा उठाते हैं, क्योंकि पवन की जो बाइट है बहुत हाई वोल्टेज वाली बाइट है और इस बाइट का जवाब राजू कैसे देते हैं। राजू की स्पीड चावल में तो नहीं चल पाती है, लेकिन देखिए क्या कमाल करते हैं, क्या पवन को पीछे करते हैं, खुद पवन से पीछे हो जाते हैं। एक हजार रुपए का जो पु-, यहाँ पर पुरस्कार है, उस पुरस्कार को राजू लेते हैं या फिर पवन लेते हैं। दोनों लोग पूरी तरह से दौड़ रहे हैं मंजिल की ओर। बहुत गजब। और इस समय पूरी तरह से राजू भी हाई वोल्टेज का नज़ारा दिखा रहे हैं और सोच रहे हैं कि हम किसी भी कीमत पर पवन को आगे नहीं जाने देंगे।
पानी बहुत लेता है।
और पवन बार-बार राजू की बाइट को देख रहे हैं, सोच रहे हैं कि हमसे ज़्यादा बड़ी उठा रहे हैं बाइट या थोड़ा नॉर्मल ही उठा रहे हैं, क्योंकि हमें बाइट का जवाब बाइट से देना है। बहुत गजब और बहुत हाई वोल्टेज वाली बाइट दोनों लोग ले रहे हैं। और इस बाइट के चलते देखिए जीतता कौन है, राजू या फिर पवन। बहुत गजब। और ऐसा लग रहा है कि बढ़त बनाते बनाते बढ़त बना लेंगे पवन और देखते रह जाएंगे राजू। हजार रुपए का जो पुरस्कार है पूरी तरह से एक तरफा हो जाएगा। और इस समय
नहीं नहीं राजू जी हमसे बढ़त बनाए हैं भाई। देख रहे हो हमारे पास अभी का- कितना चावल है राजू जी के पास।
बहुत गजब। और जो टाइमर की स्पीड है वो भी बढ़ती हुई दो मिनट पाँच सेकंड के ऊपर जा चुकी है। और इधर अभी जो बाइट है पूरी तरह से बाइट भयंकरता का रूप नहीं ले पाई है।
बहुत गजब। और पूरी तरह से जो कढ़ी पकौड़ा है एकदम मिक्स कर लिए है पवन और सोच रहे हैं कि हमें राजू को किसी भी कीमत पर, किसी भी बेस पे राजू को जीतने नहीं देना है। अगर जीतेंगे तो हम ही जीतेंगे, राजू नहीं जीत पाएँगे। यही सोचते हुए पवन पूरी तरह से अपने आप को हवा में लहरा दिए हैं और सोच रहे हैं कि हमें जो बाइट राजू ले रहे हैं उस बाइट का जवाब हमें बाइट से ही देना है। और आज राजू पूरी तरह से पानी का बहुत गजब चुस्की लेते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी पानी पी रहे हैं। और देखते ही देखते इस समय दोनों लोग लगभग लगभग मंजिल की ओर भागते नजर आ रहे हैं। और ये एक हजार रुपए का पुरस्कार किसके जिम्मे जाता है, पूरी तरह से बेसस्पेंस बना हुआ है। बहुत गजब। और इधर से उधर देखते नजर आ रहे हैं राजू और सोच रहे हैं कि पवन पूरी तरह से जितना चावल था पूरा मिला चुके हैं और ऐसा लग रहा है कि अब पवन से आगे जाना राजू के बस की बात नहीं है, क्योंकि पवन थोड़ा थोड़ा बढ़त बनाना चालू कर लिए हैं और लगभग लगभग राजू भी तो जाना चाह रहे हैं, मिक्स तो किए हैं, लेकिन अगर यही खा लेंगे तो पवन से तब भी बढ़त नहीं बना पाएंगे, क्योंकि अभी राजू के थाली में जो चावल की मात्रा है पवन के थाली से ज़्यादा है। बहुत गजब। और इस समय तीन मिनट चालीस सेकेंड का सफ़र तय करता हुआ टाइमर हमारा पूरी तरह से दोनों लोगों को ले, लपेटे में लेकर भाग रहा है। बहुत गजब। और यहाँ पर पवन पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं, पुरजोर कोशिश कर रहे हैं कि राजू को हरा दें और राजू भी सोच रहे हैं कि हम पवन को किसी भी कीमत पर मंजिल पर पहुंचने नहीं देंगे। और दोनों लोग एकदम पूरी तरह से गुत्थम गुत्थी उलझी उलझ गए हैं दोनों लोग और सोच रहे हैं कि क्या करें, कैसे करें कि आगे भागते नजर आएं। और यहाँ पर पवन इशारा दे रहे हैं कि भैया हमारे बस की अब बात नहीं है, कुछ न कुछ तो है इस कढ़ी और चावल में जो जीतने नहीं दे रही है,
आगे जाने नहीं दे रहे, चल नहीं पा रहा है।
हाँ तो क्या लगता है आगे जाएंगे या फिर? और यहाँ पर राजू भी पूरी तरह से अपने आप को धराशायी नजर आते दिख रहे हैं और सोच रहे हैं कि किसी न किसी की में, क्योंकि आज ग्रीन सिग्नल का इशारा राजू को भी नहीं मिल पा रहा है और यही ग्रीन सिग्नल है कि इनको आगे जाने नहीं दे रहा है। तो देखते ही देखते चार मिनट बावन सेकंड का सफर तय कर चुका है टाइमर और चार मिनट बावन सेकंड में पूरी तरह से ये लोग अस्थायी रूप से भी रुके हुए हैं, सोच रहे हैं कि क्या किया जाए क्या ना किया जाए।
खत्म हो जाएगी नहीं राजू जी?
लगे हैं देखते हैं।
<laughs>
बहुत गजब। आप फिर से राजू हाई वोल्टेज बाइट का नज़ारा दिखाते हुए आगे बढ़ना चाह रहे हैं और वहीं पर पवन पूरी तरह से राजू की थाली और राजू की बाइट को देखते चले जा रहे हैं, सोच रहे हैं कि कम से कम हम ना तो सही राजू ही जीत जाए, लेकिन इधर पूरी तरह से कोई न कोई दांव पेच लगा के पवन बैठे हैं कि थोड़ा सा आगे जैसे राजू बढ़ते हैं पूरा खटाखट बाइट मारते चले जाएगा और जीत हासिल कर लेंगे।
<laughs> और देखते हैं राजू जी क्या करते हैं, क्या फिनिश कर पाते हैं या नहीं। बहुत बढ़िया।
और ऐसा लग रहा है राजू की भी मुंडी हिल रही है कि भैया अब हमारे बस की बात नहीं है। तो पवन जी क्या लगता है आप खा लेंगे कि नहीं खा लेंगे?
हम तो खा ही लेंगे, देख रहे हैं राजू जी क्या तक जाते हैं।
तो
इनको कोई भागता रहे दौड़ाने में मज़ा आता है ना।
हाँ तो यहाँ पर राजू को पूरी तरह से दौड़ाया जा रहा है, लेकिन राजू है कि सोच रहे हैं कि हम अब चलेंगे तो अपने ही स्पीड में चलेंगे, चाहे जो जितना दौड़ा ले। और लास्ट जितना चावल था पूरा का पूरा जो है कढ़ी में मिला चुके हैं। और अब देखना है कि क्या कमाल करते हैं राजू और क्या कमाल करते हैं पवन। पूरी तरह से छः मिनट पंद्रह सेकेंड के ऊपर टाइमर जा चुका है और छः मिनट पंद्रह सेकेंड में अभी बाइट पे बाइट गजब नॉन स्टॉप बाइट मार रहे हैं राजू। और ऐसा लग रहा है कि पवन अब देखते ही रह जाएँगे। फिर से पवन के हाथों में हरकत आ चुकी है और बाइट उठाना चालू कर दिए है पवन। और ऐसा लग रहा है कि अब राजू को जीतना इनके बस की बात नहीं है।
चलते रहो चलते रहो।
और चलते रहो की बात सुनकर राजू कह रहे हैं भैया अब हमारे बस की बात नहीं है। और राजू भी शायद ऐसा लग रहा है कि अब बाइट उठाने में सक्षम नहीं है, हाथ जवाब दे रहा है, पैर मुंह जवाब दे रहा है और जो भंडारण है पूरी तरह से भर गया है इसके वजह से।
क्योंकि राजू जी अगर रोटी के स्पीडर हैं तो हम भी चावल के स्पीडर हैं ना।
हाँ, तो यहाँ पर दोनों स्पीडर हैं, अलग अलग क्षेत्र के स्पीडर हैं। तो देखना है कि अभी भी पवन इस बाइट को उठाने में ऐसा लग रहा है कि डर रहे हैं या दौड़ाने के।
हम सोच रहे हैं दो बाइट और मार लें राजू जी, उसके बाद शुरू करेंगे।
अब राजू जी बाइट लेने के <laughs> मूड में नहीं लग रहे हैं क्योंकि इन्हें ग्रीन सिग्नल का इशारा नहीं मिल पा रहा है। और अब पवन इस चैलेंज को अंजाम की ओर लेकर चले जा रहे हैं।
ग्रीन सिग्नल तो हमें भी नहीं मिला है।
और देखते ही देखते सात मिनट अट्ठाईस सेकंड के इस दौर में पवन पूरी तरह से आ चुके हैं अपने हरकत पे और जीतने के कगार पे पहुंच चुके हैं। लास्ट बाइट यही उठाते ही एक हजार रुपए का नगद पुरस्कार पा जाएंगे। बहुत गजब। और राजू फिर से बाइट लेना चालू किए, लेकिन बहुत छोटी छोटी बाइट ले रहे थे, शायद पवन का साथ देने के लिए बाइट लेना चालू कर दिए थे। तो पवन जी क्या कहना चाहेंगे?
तो फाइनली बिन कर ही लिया। तो राजू जी आए, हौसला दिखाए, राजू जी का धन्यवाद करते हैं। और इसी तरह से आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर करते रहें। और इनाम जीत लिए तो भैया राजू जी को इनाम राशि तो मिलने वाली नहीं है आज। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।